नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन टेक्नोलॉजी Gyan चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो के माध्यम से ginti सिखाने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो का बनाने का जो औचित्य है वो ये है, वर्तनी की संबंधित जो शुद्धता है उससे संबंधित है, बाकी ginti आपको आती है। अभी से पहले मेरे टेक्निकल वीडियो आ रहे थे, तो अभी मैंने सोचा कुछ एजुकेशन से संबंधित भी वीडियो बनाए जाएं, ताकि जैसा अपना चैनल का नाम है उसी के अनुसार उसमें वीडियो चले। तो आज आपको hindi के अंदर 1 से 100 तक की जो ginti है वो कैसे लिखी जाती है, कहाँ पे गलतियाँ करते हैं। ज़्यादातर विद्यार्थी जैसे hindi में रोल नंबर लिखना होता है या hindi में कुछ लिखने की कोशिश करते हैं, तो उस समय क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे हैं वो गलतियां करते हैं, शुद्धता से नहीं लिख सकते। जैसे एक तो छः है, छः देखो इस प्रकार से लिखा जाता है, या ग्यारह बारह तेरह चौदह, ये जैसे यूपी साइड में बोलते हैं ना, ग्यारह बारह तेरह चौदह है, पंद्रह है, सोलह है, सत्रह है, अठारह है, हम सीधा अठारह बोल देते हैं, सत्रह बोल देते हैं, सोलह बोल देते हैं। तो हमारा बोलने का और लिखने का अलग-अलग है, यानी शुद्धता की तरफ हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और उन्नीस जो है ये तो काफ़ी बार वर्तनी संबंधी शुद्धता के अंदर एग्जामों में आ चुका है। उन्नीस बहुत बार आता है, जिसको आप सही कैसे लिखा जाता है वो भी आप लिखने की कोशिश करें। इक्कीस, इक्कीस में सीधा ही हम इक्कीस लिख देते हैं, कै आधा नहीं लगाते, या इस प्रकार से बहुत सारे जो त्रुटियां करते हैं। ये मैंने बिल्कुल व्याकरणिक शुद्धता के साथ लिखे हैं, बनाने की कोशिश की है। एक उनतीस है, उनतीस लिख देते हैं, अणे लिखते हैं नए की जगह। तो ये इस प्रकार की जो गलतियां हैं वो बहुत सारे बच्चे करते हैं। तैंतीस, तैंतीस लिखते हैं हम इसको, होता है तैंतीस। बत्तीस, बत्तीस में आगे हलंत ये आ जाता है और आता है। तो इस प्रकार के सैंतीस, सैंतीस लिखते हैं हम इसको सीधा ही। उनतालीस, इसको हम उनचालीस लिखते हैं, उनचालीस लिखते हैं, उनतालीस होता है ये। तो यहाँ पर जो है इकतालीस, इकतालीस, इकतालीस लिखते हैं इसको हम, इकतालीस, इकतालीस होता है। तो यहाँ पे ये जो है बहुत सारे बच्चे जो गलतियाँ करते हैं उनको आप ध्यान रखना है। और जो स्क्रीन के ऊपर आपके सामने दिखाई दे रहा है इसको आप अपनी कॉपी के अंदर उतारने की कोशिश करें, लिखने की कोशिश करें। और सही क्या है, उनचास, हम इसको उनचास बोलते हैं, लेकिन ये है उनचास, उनचास यानी जिसमें पचास, तो ये इस प्रकार के जो हैं सैंतालीस, छियालीस, हम इसको छियालीस में छः के ऊपर डबल मात्रा लगा करके फिर वैसे लिखते हैं। लेकिन ये हमें लिखने में और शुद्धता के साथ लिखने में बहुत फ़र्क है। आप चाहो तो इसको पहले कोई भी वर्ड लिख के देख लें, उसमें और इसमें कितनी गलतियाँ करते हो वो आपके सामने आ जाएगा। अब ये इक्यावन से सौ तक की गिनती है। इक्यावन, इक्यावन, ठीक है। देखिए यहाँ पे गलती करते हैं बहुत सारे। हम तिरपन लिखते हैं, ये तिरपन होता है, तिरपन, ठीक है। जहाँ जहाँ मोटी मोटी जो गलतियाँ करते हैं वही बता रहा हूँ मैं, बाकी आप खुद इसको लिख के देखें एक बार। छियासठ, हम इसको छियासठ लिखते हैं, छियासठ, इस प्रकार सड़सठ, सड़सठ, ठीक है। उनहत्तर लिखे, हम इसको उनहत्तर बोलते हैं, उनहत्तर, उनहत्तर, सत्तर, हम उन्यासी बोलते हैं, उन्नासी होता है ये, ठीक है। तो ये इस प्रकार से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो गलती करते हैं। निन्यानवे, देखिए किस प्रकार से लिखा हुआ है। पचानवे, हम पिचानवे बोलते हैं इसको, पचानवे होता है। तिरानवे, तो ये जो कुछ बच्चे गलतियां करते हैं इसका आपको ध्यान रखना है और आगे से कोई भी गलती न हो, इसी आशा के साथ मैंने ये वीडियो बनाया है। फिर बारी आती है कि आप अपनी जो उत्तर पुस्तिका होती है उसके अंदर आप उत्तर कैसे लिखते हो या किस प्रकार से लिखना चाहिए, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो ऊपरी ऊपर अपना स्कूल का नाम आ जाता है, फिर कक्षा व वर्ग, नामांक अंकों में, शब्दों में, सब्जेक्ट आपका, वार, दिनांक, ये कॉपी के ऊपर ही ऊपर लिखना होता है। और आपका कोई भी अध्यापक जब टेस्ट लेता है, नॉर्मल टेस्ट, तो उसमें ये बिल्कुल कॉपी के ऊपर ही ऊपर होना चाहिए। फिर देखिए प्रश्न, प्रश्न लिखने में बहुत सारी गलती करते हैं, स पूरा लिख देते हैं या जो रे कहाँ कैसे लगना चाहिए उसमें गलतियाँ करते हैं। और उत्तर इस प्रकार से स्पष्ट होना चाहिए कि ये इस प्रश्न का ये उत्तर है। कुछ बच्चे सीधा ही उत्तर लिख दिया, आगे नंबर नहीं लगाते या आगे पीछे कर देते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। फिर आपने बिल्कुल स्पष्ट लिखा और फिर नीचे उत्तर लिख के उसका उत्तर दे दिया। फिर नीचे जैसे दूसरा दूसरा प्रश्न है, फिर निम्नलिखित इसकी विशेषताएं हैं, फिर नीचे एक नंबर, दो नंबर, यानी पॉइंटों के अंदर उत्तर लिखो, ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंटों के अंदर उत्तर लिखो। ये लाइन आप सीधी भी लिख सकते थे कि प्रसाद गुण सबसे श्रेष्ठ गुण है, पढ़ते पढ़ते ही अर्थ समझ में आ जाए उस काव्य में प्रसाद गुण होता है। ये कंटिन्यू यदि गद्यांश में लिख देते तो इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो आपको पॉइंटों के अंदर इसके उत्तर लिखने होते हैं।
सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और कुछ विद्यार्थी क्या होते हैं, कोर्स को पढ़ते हैं, जितना उसका सिलेबस होता है उतना ही पढ़ते हैं, तो उसके अलावा भी बहुत सारे बिंदु होते हैं जिनको आपको ध्यान में रखना होता है। वर्तमान की स्थिति देखी जाती है, जैसे निबंध आते हैं हिंदी में, तो वर्तमान की स्थिति क्या चल रही है उससे संबंधित निबंध आते हैं, किस प्रकार से पत्र लिखे जाते हैं, वर्तमान में उसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं वो देखे जाते हैं, यानी पुरानी पुस्तकों को कुछ पढ़ते रहते हैं, तो उस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और ये आपके कम से कम पाँच सात नंबरों का नुकसान करता है। Thank you. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।